तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel total learning में। तो दोस्तों, यदि आप लोग भी पॉलिटेक्निक और I.T.I करना चाहते हैं और आप लोग सोच रहे हैं कि कौन सा कोर्स करें, तो इस वीडियो को आप सभी लोग पूरा एंड तक देखना और आप सभी को पता लग जाए कि आपको कौन सा कोर्स करना चाहिए। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग इस चैनल पर नए होंगे, पहली बार होंगे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर लीजिएगा ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों मैं पॉलिटेक्निक और I.T.I को बताने के लिए मैं सबसे पहले इनको डिवाइड कर देता हूँ कि एक साइड पॉलिटेक्निक के बारे में बताऊंगा, एक साइड I.T.I के बारे में। तो देखिए पॉलिटेक्निक जो आपका कोर्स है दोस्तों वो तीन साल का कोर्स होता है, थ्री ईयर का। और वही I.T.I की बात करें तो वो I.T.I आपका दो ईयर का कोर्स होता है, ठीक है। तो यदि दोस्तों जो भी विद्यार्थी अगर पॉलिटेक्निक कर लेता है तो उसके नाम के आगे दोस्तों जेई लग जाता है। जेई जेई कहने का मतलब दोस्तों आप लोग पॉलिटेक्निक कर लेते हो तो आप सभी लोग जूनियर इंजीनियर कहला जाओगे। इसको हिंदी में बात करें तो कनीय अभियंता भी कहते हैं, ठीक है, अभियंता, ये कनीय अभियंता भी कहते हैं। और वही अगर I.T.I में बात करते हैं कि अगर आप लोग I.T.I कर लेते हो दो साल का कोर्स, तो आप सभी के नाम के आगे ऐसा कुछ नहीं लगने वाला है कि आप सब लोग I.T.I कर लेते हो तो कोई अफसर या कोई अधिकारी बन जाओगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है I.T.I के अंतर्गत, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि दोस्तों यदि आप लोग पॉलिटेक्निक कर लेते हो तो प्राइवेट में आप सभी को कितना इनकम हो सकता है। तो दोस्तों अगर आप लोग पॉलिटेक्निक कर लेते हो तो आप सभी को बीस हज़ार से तीस हज़ार तक आप सभी लोग प्राइवेट सेक्टर से इनकम कर सकते हैं। अगर वही हम लोग I.T.I के बारे में बात करें I.T.I की, तो I.T.I में दोस्तों दस हज़ार से पंद्रह हज़ार तक आप सभी लोग प्राइवेट सेक्टर से इनकम कर सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी लोग डिफरेंस को अच्छी तरीके से देखते जाइएगा और आप लोग अपने अनुसार चुन लीजिएगा कि आपके लिए कौन सा बेस्ट है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि जो I.T.I के टीचर होते हैं, ठीक है, I.T.I के जो टीचर होते हैं वो मालूम है पॉलिटेक्निक किए हुए रहते हैं। ज़्यादातर जो टीचर होते हैं वो पॉलिटेक्निक किए हुए रहते हैं, लेकिन आप सभी को बीटेक वाले भी दिखेंगे तो वो भी होते हैं, ठीक है। तो लेकिन जो I.T.I में जो टीचर होते हैं तो वो पॉलिटेक्निक किए होते हैं। तो आप सभी लोग यदि आप लोग पॉलिटेक्निक कर लेते हो तो I.T.I के टीचर भी बन सकते हो, ठीक है। और जो I.T.I के जो स्टूडेंट होते हैं दोस्तों, यदि वो लोग I.T.I कर लेते हैं तो वो पॉलिटेक्निक के अंदर वाले के नीचे ही काम करते हैं। यानी कि कोई बंदा पॉलिटेक्निक कर लेता है तो इसके नीचे वाला ही I T I.T.I का, इसके नीचे I.T.I वाला स्टूडेंट काम करेगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। और बात करते हैं दोस्तों रेलवे के बारे में, ठीक है। रेलवे जो निकलता है, वैकेंसी निकलता है, रेलवे ड्राइवर एएलपी जिसका नाम है, ठीक है, लोको पायलट जिसको हम लोग कहते हैं, असिस्टेंट लोको पायलट, तो उसमें मालूम है I.T.I वाले भी भर सकते हैं और पॉलिटेक्निक वाले भी भर सकते हैं। लेकिन वही हम लोग रेलवे की बात करें, रेलवे में जेई का यानी कि जूनियर इंजीनियर का जब वैकेंसी निकलता है तो इसमें केवल ओनली फॉर पॉलिटेक्निक वाले ही भर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये सभी डिफरेंस है जो कि, और पॉलिटेक्निक को दोस्तों हम लोग दूसरा नाम से भी जानते हैं, diploma in diploma in engineering, ठीक है, डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग के नाम से भी जानते हैं।
दोस्तों आप सभी को मैं कहूँगा मेरे अनुसार से जो बेस्ट है वो है पॉलिटेक्निक, क्योंकि अगर आप लोग पॉलिटेक्निक कर लेते हो तो बहुत सारे रास्ते आपके सामने खुल जाएंगे। यहाँ पे सैलरी में भी आप सभी को I.T.I के लेवल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस मिलता है। ज़्यादातर लोग I.T.I मालूम है रेलवे यानी कि लोको पायलट या रेलवे की किसी भी वैकेंसी होती है उसके लिए लोग I.T.I करते हैं। तो दोस्तों यदि आप लोग पॉलिटेक्निक करते हो तो पॉलिटेक्निक आपका बेस्ट होता है और पॉलिटेक्निक करना उतना भी हार्ड नहीं होता है, आप सब लोग पॉलिटेक्निक आसानी से कर सकते हो। पॉलिटेक्निक करने के लिए दोस्तों आप सभी को एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है, प्रत्येक स्टेट में अपना अपना एग्जाम लिया जाता है। अगर आप उस एग्जाम को क्वालिफाई करते हो अच्छे अंकों के साथ तो आप सभी को आप सभी को कॉलेज में एडमिशन लिया जाता है पॉलिटेक्निक के संस्थान में। तो I hope दोस्तों आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा, तो आप सभी लोग समझ ही गए होंगे कि आप सभी को कौन सा कोर्स करना चाहिए। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। तो जय हिंद, जय भारत।